आज के वीडियो में हम नजर डालेंगे लक्सर जंक्षन से ले करके हरिद्वार तक जो दोहरी करण का कारे चल रहा है वो अभी पूरा नहीं हुआ है एकड़ तक लाइन कंप्लीट हो गई है डबलिंग और एकड़ के आगे फिर हरिद्वार तक बरस्ता जौलापुर क्या काम चलना उस पर डालेंगे एक नजर आज के इस वीडियो में जो पार्ट वन मैंने क्या था जिसमें मैंने आपको लक्सर जंक्षन पर जो दोहरी करण का कारी बचा हुआ है थोड़ा सा 500-600 मीटर के लगबग जो ट्रैक है वहाँ पर एक निया ट् जरूर दबा दीजे ताकि जब भी कोई नया वीडियो ट्रेंस एंड ट्रैवल पर मैं अपलोड करूं वो बिल्कुल भी आप से मिसना हो तो चलिए एककड से हरद्वार तक क्या हो रहा है दोहरी करण का कारी कित्ती प्रगती हुई क्या-क्या काम बचा है इस पर डालते है एक नजर इस वीडियो में तो हमारी ट्रेन अब आप पहुँची है इककड रेलवे स्टेशन पर और लकसर जंक्षन से इककड तक लगफ़क दोहरी करण का कारी कुरा हो चुका है यहां तक डबल ट्रेक है यह इककड इस्टेशन की में बिल्डिंग आ गई हम लोग आप पहुँच चुके हैं उपासना एक्स्प्रेस से यह वीडियो मैंने शूट किया है अपनी देहरा दून की यातरा में तो यहां तक जो दोहरी करण का कारी होना है लकसर जंग्षन से हरेद्वा तक उसमें इककड यह वो स्टेशन है यह वो जगए है जहां तक डबल ट्रेक आपको मिल जाता है इसके बाद हरेद्वार की दिशा में बरस्ता ज्वालापुर अभी सिंगिल लाइन है उसका दोरी करण हो रहा है उसको हम देखेंगे इस वीडियो में यह एकड़ स्टेशन की नई बिल्डिंग बनाई गई थी पैनल रूम वगएरा जब धोरी करण का कार्य चला लक्सर से हरेद्वार तक का और उपर आप देख सकते हैं सौर पैनल सोलर एनर्जी से अब बिजली ली जा रही है ग्रीन एनर्जी की तरफ रेल्वे कड़म बढ़ा रहा है जिससे प्रदूशन भी ना हो और खर्चा बचता है कम पैसे में आने वाले समय में एकनॉमिकल हो जाएगा तो सौलर से पावर जनरेशन जो है वो हो रही है और धीरे धीरे हम इकड़ स्टेशन से अब आगे ज्वालापुर स्टेशन की तरफ बढ़ेंगे हरिद्वार की दिशा में तो यह आप देख सकते हैं यहां से धीरे धीरे ट्वेन आगे बढ़ रही है रफतार पागर रही एकड से लकसर तक डबल लाईन है जैसा मैंने आपको बताया और यहां से आगे हरेतवार की दिशा में अभी सिंगल ट्रैक है तो कौशन रहता है यहां पर रेल रुख जाती है जो भी ट्रेइन्स देरादूं हरेत्वार की दिशा में चारी जारी जारी रिशीकेश की दिशा में चलेगे तुकर से तो उसके लफ्ट एंड पे जो में ट्रैक है ये एलाइन्मेंट बनाया जा रहा है जहां पर पोल साप देख सकते हैं इलेक्रिफिगेशन के इलका एरेक्शन हो गया है और कॉंप्रिट के स्लीपर स्ट्रैक के किनारे जो ये रखी हुए ये यूस होगे डबल राइन बनाने में धीरे धीरे रिल गाड़ी हमारी रफ्तार प्लड रही है तो ये डबलिंग का व्यू आप साइड में दिखे जाए ये क्योंकि हवा की हवास तेज होती जाएगी तो जो इना दोल रहा हूँ तो उसे चैन उतना साफ नाने बाड़ हो पाएगा ये देख सकते हैं आप कॉंप्रीट के स्लीपर्स यहां पे लख्ट हैंगे आप निक्राओगर ट्रैक के उच्ट किनारे किनारे रख्टों में और लेक्रिफिकेशन में बोल्स इरेक्ट हो गए और ये रिल बैड है इस पर ये बिचाय जाएगा बैलास्ट डाल करके पॉंप्रीट के स्लीपर्स बिचाय जाएगे पिर उसके उपर ट्रैक बिचाय जाएगा तो ये डब्लिन का काम ज्वालापुर के दिशा में हम चल वालापी जाएगेा थियो लुयाएगा तेम लगना बडकीनakes प्रेंज कर दो को लुपल प्रॉप टोगा यूज़ जए अगाँ नोगाँ टोगाँ यूजाँ जदार रख झाल कर दोगाँ झाल लग दोड़ी आपर दोड़ी आप सिम्सुटर दोड़ाई जोड़ कि अाया थाल थाल वाल जाल वाल एंग गÅज़ पसतोची जादे हम आपरेंगा एको प्राइब में पूराएंगा एक सब्सक्राइब एक पर रहे हम इज भादेरोंuleन कर दोड़ेता है तो यह हम आगए ज्वालापुर स्टिशन पर छूटा सा स्टिशन है इसकी ठीक बात फिर हरे द्वार आ जाता है तो यहां तक जो दोरी करल का कार है गंगा जो कैनाल जारी उस पर नया पुल बन रहा है कॉंक्रीट के स्लीपर्स आपको दिख रहा होंगे किस प्रकार से बिच्छा लिए गए और कहां कहां पर क्या तयारिया हो रही है वो आपने देखा हे इस वीडियो में यहां तक यहां पर ट्रेन रुग गई है तो आवाज आपको मेरी साफ सुनाई देगी क्योंकि हवा की जब रफ़तार से जब ट्रेन चलती है तो आवाज जो है हवा की आवाज में, वो साफ सुनाई नहीं देता पिर, यह कर दो झाल चाल प्रिजल को नांग कर दोग बाद को दो दुट है कर दो कि दो दो कि दो करते हैं दो गजब स्टेट कि दो चांद दो चांद है। गस ऑट वो होुआत है और धीरे धीरे अब हम आ गए हरेद्वार, तो लक्सर से हरेद्वार के बीच दोहरी क्रण का जो अपडेट था, मैंने आपको देने की कोशिश की अपनी तरब से जितना बेतर मैं कर सकता था शूट इस वीडियो को, मैंने कोशिश की उमीद है आपको पसंद आएगा आपको जी नितना आपको भ Очितना नhar व stora बिया मैंने कोशिश की उपको लाग मैंने की कियो बा् activity Hello झाल झाल